Hello student, welcome back to my channel. मैं DR.ARADHANA TRIPATHI। आज मैं FOOD NUTRITION AND HYGIENE का PRACTICE SET 6 लेके आई हूँ, ठीक है। इस सेट में मैंने हृदय संबंधी रोगों में कौन-कौन सा आहार देना चाहिए और कौन सा आहार नहीं देना चाहिए तथा हृदय रोग के अंतर्गत कितने रोग आते हैं, इन सब के बारे में आपको मैं आज बताऊंगी, ठीक है। आपके सिलेबस में डायबिटीज़ में आहार, हाइपरटेंशन में आहार, टाइफाइड में आहार, डायरिया में आहार, इन सब के बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। और इसी से रिलेटेड मैं पहले भी मैंने मधुमेह से रिलेटेड एक वीडियो डाला हुआ है और विभिन्न रोगों में कौन-कौन सा आहार देना चाहिए, ठीक है ना। उपचारात्मक आहार का भी एक वीडियो डाला है, वो आप लोग देख लीजिए, उससे आपके काफ़ी क्वेश्चन आएंगे पेपर में, ठीक है ना। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो please subscribe and press the bell icon. अच्छा लगे, उपयोगी लगे तो लाइक शेयर भी कीजिएगा, ठीक है। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। हृदय रोग के अंतर्गत कितने रोग आते हैं, इसमें देखिए एथेरोस्क्लेरोसिस, उच्च रक्तचाप, मधुमेह, ए और बी दोनों राइट आंसर क्या है। हृदय रोग के अंतर्गत एथेरोस्क्लेरोसिस और उच्च रक्तचाप आते हैं, राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी कि ए और बी दोनों हो जाएगा। अब एथेरोस्क्लेरोसिस है क्या? इस रोग में रक्त नलिकाओं की आंतरिक दीवारों में वसा, कोलेस्ट्रॉल तथा ट्राइग्लिसराइड का जमाव हो जाता है। क्या होता है, धमनियां क्या है, सिकुड़ जाती हैं, तो ब्लड का सर्कुलेशन ठीक से नहीं हो पाता है, ठीक है ना। अगर उसमें क्लॉटिंग हो जाती है तो धमनियां क्या है, ब्लॉकेज हो जाते हैं उसमें। ब्लॉक अगर पूरी तरह से हो जाता है तो क्या है, हार्ट फेल भी हो सकता है, क्योंकि ब्लड का सर्कुलेशन अगर सही से नहीं होगा तो ब्लड हार्ट फेल होने की संभावना रहती है। अगला देखिए आप लोग, उच्च रक्तचाप क्या है। उच्च रक्तचाप ऐसी स्थिति है जिसमें खून धमनी की दीवारों पर बहुत ज़्यादा दबाव डालता है, ठीक है। आमतौर पर 140/90 से ऊपर के रक्तचाप को उच्च रक्तचाप के रूप में परिभाषित किया जाता है। अगर दबाव 180 से 180/120 से ऊपर है तो यह घातक होता है। नॉर्मल स्थिति क्या होती है, 120/80 mmHg सामान्य व्यक्ति का रक्तचाप होता है। अब क्वेश्चन देखिए, सामान्य व्यक्ति का रक्तचाप कितना होता है, आ गया इसमें आपका सिस्टोलिक और डायस्टोलिक दोनों देखना है हम लोग को। तो देखिए राइट आंसर मैं बता देती हूँ, 120/80 mmHg राइट आंसर हो जाएगा बी।
अगला देखिए, सामान्य व्यक्ति का सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर कितना होता है? ठीक है ना, सिस्टोलिक पूछा है। देखिए one ten M G, one thirty M M H G, one twenty M M H G और one fifty M M H G. Right answer क्या हो जाएगा? One twenty M M H G होता है, यानी कि सिस्टोलिक होता है जो उच्चतम रीडिंग कहलाती है सिस्टोलिक, और डायस्टोलिक होती है निम्नतम रीडिंग। ठीक है, अब सिस्टोलिक रक्त रक्तचाप क्या होता है उसे बताती हूँ। हृदय निलय के संकुचन में धमनियों में रक्त दबाव बहने लगता है। ठीक है, रक्त दाब बहने लगता है, रक्त दाब बढ़ जाता है, जिससे क्या होता है, रक्त दाब बढ़ जाता है। इसे प्रसरण दाब भी कहते हैं, यानी कि सिस्टोलिक प्रेशर भी कहते हैं। सिस्टोलिक की जगह आपको प्रसरण दाब भी लिख के आ सकता है। ठीक, अब क्या है, प्रौढ़ व्यक्ति का सिस्टोलिक प्रेशर कितना होता है? 110 से 130 तक हो सकता है। ठीक है, प्रौढ़ व्यक्ति का, ठीक है, 110 से 130 तक हो सकता है। इसके बीच में अगर होता है तो वो नॉर्मल कहलाएगा। अगर इससे ज़्यादा होगा तो ज़्यादा हो जाएगा, इससे कम होगा तो फिर लो हो जाएगा। सामान्य व्यक्ति का डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर कितना रहता है? डायस्टोलिक का मतलब होता है प्रसारण दबाव। ठीक है, इसमें देखिए 50 M M H G, eighty M M H G, seventy M M H G और 100 M M H G. Right answer क्या हो जाएगा? 80 एम एम एच जी होता है। डायस्टोलिक का मतलब होता है निचली रीडिंग। जब डायस्टोलिक रीडिंग कितनी हो, 60 से 90, ठीक है, नॉर्मल कहलाएगी। 60 से 90 के बीच में है अगर तो नॉर्मल कहलाएगी। अगर 90 से ऊपर है तो हाई ब्लड प्रेशर है और 60 से नीचे है तो लो ब्लड प्रेशर कहलाता है। अब ये क्या कहलाता है, प्रसारण दाब किसे कहते हैं? डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर में क्या होता है, जब निलय शिथिल पड़ जाते हैं, धमनियों की दीवारों में शिथिलता आ जाती है, रक्त दाब क्या होता है, कम हो जाता है, तो इसे प्रसारण दाब यानी कि डायस्टोलिक प्रेशर कहते हैं। एक स्वस्थ व्यक्ति में डायस्टोलिक प्रेशर कितना हो सकता है, 95 तक हो सकता है। सिस्टोलिक और डायस्टोलिक दाब में 40 से 50 का अंतर होता है। यदि यह अंतर बढ़ जाए, क्योंकि देखिए 120 और 80, 40 का डिफरेंस है ना इसमें, तो अगर इससे ज़्यादा हो जाता है और वह निरंतर बना रहता है तो क्या है, उच्च रक्तचाप कहलाएगा। शरीर में कौन सा अंग कभी विश्राम नहीं करता है? राइट आंसर हो जाएगा हृदय कभी भी विश्राम नहीं करता है। अगला देखिए, हृदय का रुधिर दाव किस यंत्र से मापते हैं? Lactometer, sphygmomanometer, stethoscope, oximeter. Right answer क्या है? स्फेग्नोमैनोमीटर के द्वारा हृदय का रुधिर दाव नापते हैं। लैक्टोमीटर के द्वारा क्या नापते हैं? लैक्टोमीटर के द्वारा दूध की शुद्धता नापी जाती है कि दूध में कहीं पानी की मिलावट तो नहीं है या इससे वसा तो नहीं निकाली गई है, इसलिए लैक्टोमीटर के द्वारा हम दूध की शुद्धता नापते हैं। स्टेथोस्कोप के द्वारा हम हृदय की धड़कन सुन सकते हैं, ठीक है। और ऑक्सीमीटर के द्वारा हम देख सकते हैं कि हमारे बॉडी के अंदर ऑक्सीजन लेवल कितना है, ठीक है। अगला देखिए, रक्तचाप का सामान्य से अधिक होना क्या कहलाता है? Hypertension, hypotension, hyperglycaemia, tachycardia. Right answer क्या है? हाइपरटेंशन कहलाता है। सामान्य से अधिक होना हाइपरटेंशन कहलाता है, सामान्य से कम होना हाइपोटेंशन कहलाता है और हाइपरग्लाइसीमिया क्या कहलाता है? उच्च रक्त शर्करा कहलाता है, ठीक है ना। बॉडी में अगर शुगर की प्रॉब्लम है, उच्च रक्त शर्करा है, तो ये कहलाएगी स्थिति हाइपरग्लाइसीमिया। और ट्रैकीकार्डिया क्या कहलाती है? हृदय की धड़कन का सामान्य से अधिक होना ट्रैकीकार्डिया है और सामान्य से कम होना ब्रैडीकार्डिया कहलाता है। हृदय आवरण की दोनों परतों के मध्य एक तरल पदार्थ भरा होता है, इसे क्या कहते हैं? इसे हम पेरिकार्डियल फ्लूइड कहते हैं, ठीक है ना। क्या कहते हैं? हृदय आवरण के दोनों परतों के मध्य एक फ्लूइड भरा होता है, इसे हम पेरिकार्डियल फ्लूइड कहते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। हृदय का बाह्य आवरण क्या कहलाता है? एंडोकार्डियम, पेरिकार्डियम, निलय, आलिंद। राइट आंसर क्या है? हृदय का बाह्य आवरण पेरिकार्डियम कहलाता है और एंडोकार्डियम हृदय का आंतरिक आवरण कहलाता है। मानव हृदय के फोर चैम्बर होते हैं, जिसमें क्या है, दो निलय होते हैं और दो आलिंद होते हैं। मनुष्य के शरीर में हृदय को एक बार धड़कने में कितना समय लगता है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पॉइंट एट सेकंड लगता है, ठीक है ना। राइट आंसर हो जाएगा बी। मानव हृदय में कितने वॉल्व होते हैं? ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें फोर वॉल्व होते हैं। कितने होते हैं? मानव हृदय में फोर वॉल्व होते हैं। हृदय का दौरा किन कारणों से होता है? ठीक है, हृदय में रक्त आपूर्ति की अधिकता, इससे तो नहीं होगा। हृदय में रक्त आपूर्ति कमी, ये सही है। जब हृदय में रक्त की आपूर्ति प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाती है तो क्या है, हृदय का दौरा पड़ सकता है। हीमोग्लोबिन की कमी के कारण हृदय का दौरा नहीं पड़ता है। तो राइट आंसर हो जाएगा हृदय में रक्त आपूर्ति की कमी के कारण हृदय का दौरा पड़ता है।
हृदय निलय के संकुचन में धमनियों में रक्त बहने लगता है, रक्त दाब बढ़ जाता है, इसे क्या कहते हैं? जब बढ़ता है है ना, तो क्या हो जाएगा? सिस्टोलिक प्रेशर कहलाएगा। और जब शिथिलता आती है तो क्या कहलाता है? डायस्टोलिक प्रेशर कहलाता है। उच्च रक्तचाप की कितनी अवस्थाएं होती हैं? एक, दो, तीन, चार। राइट आंसर क्या है? उच्च रक्तचाप की तीन अवस्थाएं होती हैं। कौन कौन सी होती हैं? नंबर पहला है साधारण अवस्था, इसी को कहते हैं हम माइल्ड हाइपरटेंशन, ठीक है। सेकंड है उच्च रक्तचाप की मध्यम अवस्था, इसको कहते हैं मॉडरेट हाइपरटेंशन। और उच्च रक्तचाप की गंभीर अवस्था, इसी को कहते हैं हम सीवियर हाइपरटेंशन, ठीक है। तीन अवस्थाएं होती हैं इसकी उच्च रक्तचाप की। माइल्ड हाइपरटेंशन में डायस्टोलिक रक्तचाप कितना होता है? ठीक है, माइल्ड में देखना है आपको, जो प्रारंभिक अवस्था होती है उसमें कितना होता है, तो ये 90 से 105 एम एम एच जी तक होता है, ठीक है ना। और 105 से 120 बीस में है तो ये क्या कहलाएगा? मॉडरेट कहलाएगा, यानी कि मध्यम रक्तचाप की अवस्था होती है। और 120 है या 120 से अधिक है तो ये क्या कहलाएगा? गंभीर स्थिति है, उच्च रक्तचाप की गंभीर अवस्था यानी कि सीवियर हाइपरटेंशन कहलाएगा, ठीक है ना। और नॉर्मल क्या है? 80 होता है, ये तो नॉर्मल है इसकी, ठीक है ना, रीडिंग। अब एक बार मैं और बताती हूँ आपको। देखिए, जब सीवियर हाइपरटेंशन में डायस्टोलिक रक्तचाप 120 से अधिक हो जाता है और यह रीनल फेलियर के साथ होता है तो इस अवस्था को मैलिग्नेंट हाइपरटेंशन भी कहते हैं, ये भी आप लोग याद रखिएगा। निम्न में से लाइफ स्टाइल बीमारी कौन सी है? ठीक है ना, उच्च रक्तचाप, मधुमेह, मोटापा और उपरोक्त सभी। राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी हो जाएंगे, क्योंकि उच्च रक्तचाप भी और मधुमेह भी और मोटापा भी ये क्या है, सब लाइफ स्टाइल डिजीज कहलाती हैं। उच्च रक्तचाप के क्या कारण हैं? वंशानुक्रम, भोजन संबंधी आदतें, मोटापा और उपरोक्त सभी। राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। इसके अलावा लिंग, आयु, ठीक है ना, इसमें महिलाओं की अपेक्षा पुरुषों को हाइपरटेंशन ज़्यादा होता है। और एक आयु के बाद यानी कि 45 के बाद, 45 की आयु के बाद भी उच्च रक्तचाप की समस्या बढ़ सकती है। अगर आप लेजी रहेंगे, एक्सरसाइज नहीं करेंगे, है ना, और व्यायाम वगैरह कुछ भी नहीं करेंगे तो क्या होगा, इससे उच्च रक्तचाप होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। धूम्रपान, तंबाकू, मांस मदिरा, चाय, कॉफी का अधिक सेवन भी उच्च रक्तचाप का कारण बनता है। मानसिक तनाव व वातावरण और रक्त परिसंचरण तंत्र व गुर्दों में विकार के कारण भी उच्च रक्तचाप हो सकता है, ठीक है।
अगला देखिए, उच्च रक्तचाप के लक्षण क्या हैं? बेचैनी, दिल की धड़कन तेज होना, छाती में दर्द और उपरोक्त सभी। राइट आंसर क्या है? उपरोक्त सभी है। प्रारंभ में सिर दर्द होता है, चक्कर आना, दुर्बलता, बेचैनी, दिल की धड़कन तेज होना, छाती में दर्द, थकान, जी मिचलाना, उल्टी होना, पेट में गैस बनना, कब्ज अथवा पाचन संबंधी विकार, नींद न आना, मानसिक विकार, स्नायु स्खलन होना प्रमुख लक्षण है। कभी-कभी इसमें आंखों की रोशनी भी जा सकती है, कम होने लगती है प्रारंभ में, और बहुत अधिक सी कंडीशन खराब होती है तो उसमें आंखों की रोशनी भी चली जाती है। उच्च रक्तचाप की गंभीर स्थिति में शरीर पर क्या प्रभाव पड़ता है? हृदय की गति अवरुद्ध होना, गुर्दे में विकार आना, आंखों को देखने की शक्ति क्षीण होना, उपरोक्त सभी, ये सभी क्या कारण है? जब हाई ब्लड प्रेशर हो जाता है, सीवियर कंडीशन होती है, तो हृदय की गति अवरुद्ध हो सकती है, गुर्दे में विकार आ सकता है, किडनी फेलियर हो सकती है और आंखों की आईसाइट भी वीक हो सकती है और गंभीर स्थिति में हृदय की गति रुकने से रोगी की मृत्यु भी हो सकती है। एथेरोस्क्लेरोसिस हृदय रोग किसका अधिक सेवन करने से होता है? प्रोटीन, विटामिन्स, कार्बोहाइड्रेट और वसा। राइट आंसर क्या है? वसा का अधिक सेवन करने से एथेरोस्क्लेरोसिस रोग होता है। अधिक कैलोरी युक्त आहार, अधिक संतृप्त वसा, कोलेस्ट्रॉल युक्त भोजन, आरामदायक जीवन शैली, मानसिक तनाव एवं चिंता के कारण यह रोग होता है। एथेरोस्क्लेरोसिस शब्द किस भाषा से लिया गया है? तो ये ग्रीक भाषा से लिया गया है, ठीक है ना। एथेरोस्क्लेरोसिस ग्रीक भाषा से लिया गया है। इस रोग में रक्त नलिकाओं की आंतरिक दीवारों में वसा, कोलेस्ट्रॉल तथा ट्राइग्लिसराइड का जमाव हो जाता है। अगला देखिए, एथेरोस्क्लेरोसिस रोग की कितनी अवस्थाएं हैं? इसमें तीन अवस्थाएं होती हैं, ठीक है। प्रथम अवस्था क्या है, मैं थोड़ा सा आपको डिटेल में इसका बता देती हूँ, तभी आपको समझ में आएगा। प्रथम अवस्था में रक्त की धमनियों में सबसे पहले वसा युक्त धब्बे से पदार्थ जमने लगते हैं। धमनियों की आंतरिक सतह पर पीले रंग के वसा युक्त पदार्थ तथा कोलेस्ट्रॉल संयोजक तंतुओं में जम जाते हैं, ठीक है। अब सेकंड अवस्था में क्या है, इस अवस्था में धमनियों में वसा तथा कोलेस्ट्रॉल युक्त पदार्थ महीन रेशे जैसे बन जाते हैं, जिससे वसी अम्ल, लाइपोप्रोटीन, कोलेस्ट्रॉल, कैल्शियम, जटिल कार्बोस, रेशे तथा रक्त में उपस्थित रहते हैं। इन पदार्थों की अधिक मात्रा इतनी अधिक बढ़ जाती है कि इसके कारण रक्त धमनियों का ल्यूमन सकरा हो जाता है, जिसके कारण रक्त बहने हेतु जगह नहीं मिल पाती है। परिणाम स्वरूप रक्त प्रवाह में बाधा उत्पन्न हो जाती है सेकंड अवस्था में। और थर्ड अवस्था में क्या है, इस अवस्था में धमनियों में जमे हुए वसा, कोलेस्ट्रॉल, स्टार्च आदि पदार्थ कुछ नरम तथा कोमल हो जाते हैं। धमनी में घाव हो जाता है, जिसके कारण धमनियों की आकृति बिगड़ जाती है। घाव के निचले भाग में रेशेदार पदार्थों तथा कैल्शियम का जमाव हो जाता है। इन घावों से रक्त स्राव होने लगता है। रक्त स्राव के बाद जब रक्त का थक्का हो जाता है, तब वह धमनियों के अंदर बीच में जाकर क्या हो जाता है, रुक जाता है और रक्त प्रवाह की क्रिया को बाधित कर देता है, जिससे क्या होता है, इससे हमारे हृदय को पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है और रक्त का थक्का जमने के कारण ब्लड सर्कुलेशन ठीक से नहीं हो पाता है। परिणाम स्वरूप व्यक्ति की मृत्यु भी हो जाती है। ठीक है, अगला देखिएगा, हृदय रोग तथा एथेरोस्क्लेरोसिस के उपचार के मुख्य सिद्धांत क्या हैं? नियमित शारीरिक व्यायाम, ठीक है, सिगरेट पीना पूर्णतः वर्जित है, मानसिक तनाव चिंताओं से मुक्त होना रहना रहना है और उपरोक्त सभी सभी है। इसका आंसर हो जाएगा। क्या करना है, नियमित व्यायाम करना है, योगा करना है। योग आसन इसमें बहुत ही लाभदायक होते हैं। अपनी दिनचर्या में प्रतिदिन योग को जरूर शामिल करना है, ठीक है। और नियमित समय पर दवाइयाँ लेना है, शराब पूर्णतः वर्जित करना है, रक्त में कोलेस्ट्रॉल का स्तर कम करना है, कोलेस्ट्रॉल युक्त भोज्य पदार्थ नहीं लेने हैं और रक्त नलिकाओं में रक्त जमने से रोकना है, ठीक है। अगला देखिए, रक्त में कितना कोलेस्ट्रॉल सामान्य होता है? तो रक्त में 150 से 200 mg अपॉन 100 ml रक्त में कोलेस्ट्रॉल सामान्य माना जाता है। अगर इससे अधिक होता है तो कोलेस्ट्रॉल बढ़ा है और इससे कम होता है तो फिर लो कोलेस्ट्रॉल हो जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं है फिर तो। मानव शरीर में कोलेस्ट्रॉल कितने प्रकार का होता है? दो, तीन, चार, पाँच। राइट आंसर क्या है? दो प्रकार का होता है। कौन कौन सा होता है? एचडीएल और एलडीएल। एचडीएल का फुल फॉर्म है लाई हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन, यानी कि उच्च घनत्व लिपोप्रोटीन। इसे क्या है, गुड कोलेस्ट्रॉल भी कहते हैं। इसकी हमारे शरीर में मात्रा कितनी होनी चाहिए? 60 mg अपॉन डीएल से ज़्यादा होनी चाहिए। कितनी? 60 से ज़्यादा होनी चाहिए। और एचडीएल एलडीएल क्या है? एलडीएल को लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन कहते हैं, इसी को निम्न घनत्व लिपोप्रोटीन भी कहते हैं, ठीक है ना। इसे बैड कोलेस्ट्रॉल भी कहते हैं। इसके हमारे शरीर में मात्रा 100 mg से कम होनी चाहिए, ठीक है। बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ने से हार्ट डिजीज होने की संभावना रहती है। अगला देखिए, कोलेस्ट्रॉल किन भोज्य पदार्थों में पाया जाता है? अब देखिए आप लोग, वनस्पतिक भोज्य पदार्थों, प्राणी जगत से प्राप्त वसा में, अंडे के पीले भाग में, उपरोक्त बी और सी। राइट आंसर क्या है? कोलेस्ट्रॉल प्राणी जगत से प्राप्त वसा में, ठीक है, और अंडे के पीले भाग में, साथ में मक्खन, घी, पनीर, मांस, यकृत आदि में पाया जाता है। यह शरीर में यकृत द्वारा भी निर्मित होता है, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा डी। उच्च रक्त दबाव के लक्षण क्या हैं? जब बहुत ही सीवियर कंडीशन होती है तो उस उस अवस्था के लक्षण क्या होते हैं? सांस लेने में अत्यंत परेशानी होती है, भयानक सिर में दर्द होता है, ब्रेन हेमरेज भी हो सकता है, यानी कि दिमाग की नस भी फट सकती है, और उपरोक्त सभी यह सभी क्या हैं, अत्यधिक उच्च रक्तचाप के लक्षण होते हैं। इसमें क्या है, 120 एम एम एच जी से डायस्टोलिक प्रेशर ज़्यादा हो जाता है, मतलब 120 से अधिक होता है, ठीक है, जबकि सामान्य अवस्था में 80 होता है, ठीक है, डायस्टोलिक देखना है। उच्च रक्तचाप के रोगी को कैसा आहार लेना चाहिए? निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? देखिए, उच्च कैलोरी युक्त आहार लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए। उच्च सोडियम युक्त आहार लेना चाहिए, ये भी नहीं लेना चाहिए। उच्च शर्करा युक्त आहार लेना चाहिए, नहीं। कम कैलोरी, निम्न सोडियम, स्टार्च युक्त आहार लेना चाहिए। राइट आंसर हो जाएगा डी। उच्च रक्तचाप तथा हृदय रोग से पीड़ित व्यक्ति में कौन सी वसा लेनी चाहिए? असंतृप्त वसा, संतृप्त वसा, मक्खन, घी, उपरोक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर क्या है? असंतृप्त वसा लेना चाहिए। असंतृप्त वसा के क्या-क्या उदाहरण हैं, देखिए किन चीजों में पाया जाता है असंतृप्त वसा। मेवों, एवोकाडो, सरसों का तेल, सोयाबीन का तेल, जैतून का तेल आदि में पाया जाता है। असंतृप्त वसा क्या है? लिक्विड फॉर्म में होती है ना जो, ठीक है ना, जैसे कि वो वनस्पति घी होता है तो वो बहुत ही नुकसान करता है, वो क्या है, वो संतृप्त वसा है। और असंतृप्त वसा लिक्विड फॉर्म में होती है जो कि दिल के लिए फायदेमंद भी होती है और एचडीएल के लेवल को भी बढ़ाती है। उच्च रक्तचाप के रोगी को कौन सा खनिज लवण कम लेना चाहिए? तो कौन सा? सोडियम खनिज लवण कम लेना चाहिए। बाकी जितने भी लवण हैं वो नॉर्मल आप ले सकते हैं, सिर्फ सोडियम की मात्रा कम करनी है। सोडियम से क्या होता है, हमारे शरीर में सूजन आ जाती है। उच्च रक्तचाप के रोगी को अधिक नमक नहीं लेना है, मांस, मछली, मसालेदार भोजन, घी, मक्खन, सूखे मेवे से परहेज करना चाहिए, पूर्णतः वर्जित रखना चाहिए। अपने आहार में आसानी से पचने योग्य भोजन लेना चाहिए, ठीक है।
और उच्च रक्तचाप के व्यक्ति अपने आहार में प्रतिदिन 100 ग्राम आलू अवश्य करने चाहिए, ठीक है ना, क्योंकि आलू में सोडियम नहीं होता है और बहुत सारे पौष्टिक तत्व होते हैं जो मतलब फायदा करते हैं, ठीक है ना। लेकिन 100 ग्राम आलू आप अवश्य शामिल कर सकते हैं। बॉयल्ड आलू लीजिए, चाहे उसकी सब्जी बना के उपयोग करिए, आलू आप खा सकते हैं। इनमें से कौन सी सब्जी हृदय रोगी के लिए वर्जित है? लौकी, गाजर, फूल गोभी, उपरोक्त सभी। राइट आंसर क्या है? फूल गोभी, यानी कि जो गैस बनाने वाली सब्जियां होती हैं उनको आहार में शामिल नहीं करना है, जैसे कि है फूल गोभी, पत्ता गोभी, प्याज, मटर, चना, तरबूज पूर्णतः वर्जित रखने चाहिए, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन देखिए, हृदय रोगी के लिए वर्जित है, क्या वर्जित है? अंडे का सफेद भाग, ये तो वर्जित नहीं है, ले सकते हैं आप। अंडे का पीला भाग ये वर्जित है क्योंकि इसमें कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बहुत अधिक पाई जाती है। और स्किम दूध यानी कि ये भी ले सकते हैं, वसा रहित दूध है और वसा रहित मांस भी आप ले सकते हैं, ठीक है। ओके स्टूडेंट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.